तो कैसे हैं आप लोग जैसा कि आप लोग टाइटाल और थमने लेख के पहचानी गए होगी कि आज हम बात करने जा रहा है रेड्मी 6 के Android 10 अप्टेट के बारे में जी हाँ यह मैं रेड्मी 6 के डिवाइस और इसमें मैंने इंस्टॉल कर रहा है Android 10 जी हा मैं आपको यह आप इस सैटिंग्स में दिखा भी देता हूं कि यह मेरा पूरा Android 10 इस्टॉल है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Android 10 के पीचर्स के बारे में पूरा जो इस वीडियो में कवर करेंगे तो आप यह देख सकते हैं यह आगया Android 10 को अफिशा लोगो तो चलिए बिन आप तो आई यह वीडियो स्टार्ट करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह है मेरा Redmi 6 डिवाइस और लॉक स्क्रीन को यह देखने से आप से लग रहा होगा कि यह पूरा डिफ्रेंट हो चुका है जी हां इसमें मैंने इंस्टॉल कर रखा पूरा Android 10 तो सबसे पहले अगर आप इसके यह होम स्क्रीन पर देखने को मिलता है और जो नोटिफिकेशन वा रही हमें स्टॉक एंड्रोइट को मिलता है अब आप पूछेंगे कि हमें यह स्टॉक एंड्रोइट को क्यों मिल रहा है तो मैं इसके लिए आपको पहली बता तो इसमें मैंने लाइने इस इंस्टॉल कर रखा है क्योंकि MIUI 12 आएगा कि नहीं आएगा यह भी अभी क्लियर नहीं हुआ है क्योंकि इस डिवाइस के साथ शुरू सही काफी दिक्कत रही है और एंड्रोइट 10 तो भाई है यह यह अपम प्रीमियम स्मार्फोन पे देखने को मिलता है वो भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है इसमें साथ जून का notebook तैकर ग्रम क्या को अची बात है साथ इस ROM में ये बात भी एक है कि इसमें आपको updates मिलेंगे जी हाँ जैसे कि आपको system में software updates भे शुरू में आपको software updates मिलेंगे इस्की जो settings से काफी जणा modified settings में आप बहुत सारे changes कर सक दिस्प्ले मोड डे Night काफी मादभी छीज़ इसमें आपको इनिवल करने को पूप्शन मिल जाता है नॉटिफिकेशन बार से लिग जाता है और बैटरी लाइफ तो इस रोम में क्या ही चैनल बैटरी लाइफ इस रोम में बहुत जाता है लिटरली मैं इस फोन को सुभा से यूज़ कर रहा हूं और यूज से 53% यह डिस्टाज ह हुआ है और मैं लगार्दार यूज कर रहा हूं ऐसा नहीं है कि मैंने फोन रख दिया मेरा स्क्रीन ओं भी काफी जाता था इसमें मैंने जो गेम भी खेलके देखे काफी हैवी गेम्स सी कॉल अब्डुटी या पजी मोवाइल एक्सेक्टरा तो मैंने इस अब खेलके पर यह जो रोम में काफी कम लगा तो यह रोम में को काफी स्मूच भी लगा और इसमें मैं इसलिए इस लिए इसको इंस्टॉल किया तो यह बिसी कर रहा है काफी easy as compared to MIUI कि मैं उसको यूज़ कर रहा हूं सारे Google Apps का support आपको यहां पे देखने को मिल जाता है आपको कोई unofficial ऐसा कुछ नहीं है मैंने खुद अपने Google account से login कर रखा है इस रोग में तो यह काफी अच्छी बात है कि Google Apps का सारा support आपको इसमें मिल गया है और स्मूथ भी चल रही है रही है और इसमें यह चीज देखने को नहीं मिलती है तो यह काफी अच्छी बात है उसके बात हम आते हैं बात करते हैं इसके bugs के बारे में तो इसमें कुछ सिर्फ एक ही बाग है बागी कोई बाग नहीं है बागी यह रोम सबसे जाबस्टेबल रोम है अभी तक की रैंडमी 6 डवाइस के लिए जो एक बाग इसमें में कुछ देखने को मिला वो था यह वोल्टी का बाग वो तो सारी रोम में रहता है आप जानते एक बाग आपने चियो को डाउनलोड कर लिया है तो उसके बाद आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है बहुत ही जादा स्मूथ चलने वाला है और मैं आपको इसमें दिखा भी दो कि इसको नोटिफिकेशन बार रही है काफी अच्छा है और यहां पे आपको ब अग दाक सीम का मतलब है कि जितने भी सारे एप्स है यह सारी भी डाक मोड में चलेंगे जी आ जैसे कि हमां एंड्रॉइड 9.5 में यह रहता था कि सिस्टम में आता था डार्क जो अब देख चुके पर यहां पर जो सिस्टम एप्स के अलावा जिसे कि वाटसाप है या फे प्ले स्टोर में आपको दिखा देता हूं कि यह भी डाक मोड में चल रहा है तो मतलब यह सिस्टम वाइड प्लेट डायक मोड है इसका फुल फॉर्म यह ही कहते है इसको तो यहां पर सारे आप डाक मोड में चलेंगे चुकि काफी अच्छी बात है एक और बात में जो आपको देखने में इस वीडियो में और मैं आपको फिर से दिखा दूँ यह जो स्टेट पार एक काफी में को बड़ी अलग रहा है और यहां से ही आप कंट्रोल कर सकते हैं इसमें कि आपको लाइट पॉन चाहिए डार्क मोड जो की काफी अच्छी बात है और यह काफी ज तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके उपर एक पूरी वीडियो बना हूं पूरा इंस्टॉलेशन का वीडियो बना हूं कि आपको बताऊं कि कैसे इस्टॉल करना है इसको और यह बिना रूट के इस्टॉल हो जाएगा बिलकुल मैंने बिना रूट के इसे तो अगर आप के लिए ही इतना ही मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियोमें तब तक के लिए जायिन जायभारात भॉत झाल झाल झाल